Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका EMRS ACCOUNTANT का 24 दिसंबर का nd Shift का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों। 24 दिसंबर nd Shift में पूछे गए सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रत्येक पूर्तिकर्ता सप्लायर व जिस भी राज्य अथवा संघ शासित क्षेत्र हो, केवल उन विशेष श्रेणी के राज्यों को छोड़कर यदि वह किसी कर योग्य माल की आपूर्ति करते हैं अथवा सेवा प्रदान करते हैं तो उन्हें केंद्रीय माल एवं सेवा कर अधिनियम 2017 goods and service tax act 2017 के तहत पंजीकरण करवाना होगा। यदि उनकी एक वित्तीय वर्ष में कुल आवर्त टर्नओवर निम्नलिखित में से अधिक है। सही जवाब हो जाएगा 3 लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन, साठ हजार रुपए की लागत का माल मनीषा को विक्रय पर 25% लाभ घटा 5% व्यापार बट्टा पर बेचा जाए, विक्रय खाते में दर्शाई जाने वाली राशि परिकलित कीजिए। सही जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन का तीसरा वाला ऑप्शन। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से किस युग्म का मिलान गलत है। देखिए दूसरा वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, व्यापार एवं लाभ हानि खाता आय विवरण। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से किसे नाम मात्र का खाता माना जाता है। देखिए नाम मात्र का खाता जो है ना, खयाती को माना जाता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, अयाचित पूंजी का वह भाग जिसे केवल कंपनी के समापन की दशा में ही याचित किया जा सकता है, ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अनाविदित पूंजी। ऑप्शन नंबर चौथा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अनिल तथा बलदेव तीन अनुपात दो के अनुपात में लाभ हानि बांटने वाले साझेदार हैं। पुनर्मूल्यांकन हानि चौदह हजार तथा सामान्य संचय चौबीस हजार के समायोजन से पूर्व अनिल की पूंजी साठ हजार तथा बलदेव की पूंजी तीस हजार है। वे एक नए साझेदार के रूप में चंद्रमणि को प्रविष्ट करते हैं तथा उसे लाभों में से एक बटा पाँच भाग देने पर सहमत हो जाते हैं। चंद्रमणि अनुपातिक पूंजी लेकर आएगा, चंद्रमणि की पूंजी प्रकलित कीजिए। देखिए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा चौथा वाला ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्न में से कौन सी लेखांकन समीकरण नहीं है? संपत्तियां, देयताएं, पूंजी जो है ना, ये लेखांकन समीकरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्न में से किसके लिए रोजनामचा प्रविष्टि नहीं की जाती है? देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि रोकड़ बट्टा के लिए रोजनामचा प्रविष्टि नहीं की जाती है, तो चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, साझेदारी संलेख के अभाव में साझेदारी को निम्न पाने का अधिकार होता है, पूंजी अनुपात में लाभ विभाजन। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, जैम पर अनुबंध कौन रचित रहता है? देखिए जैम पर अनुबंध जो है ना पी ए ओ रचित रहता है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ग्राहकों से प्राप्त अग्रिम धनराशि को विक्रय नहीं माना जाता, यह किस संकल्पना पर आधारित है? देखिए ये जो है ना उपार्जिता संकल्पना पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक मशीनरी का हार्षित मूल्य 12 लाख है, इस मशीनरी की कुल लागत 20 लाख है, इसे वर्ष 2022-23 के दौरान 24 लाख में बेच दिया जाता है, परिणाम क्या होगा? पूंजीगत लाभ 4 लाख तथा आयगत लाभ 8 लाख, तो चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बेचे गए माल की लागत के परिकलन हेतु निम्न में से कौन सा सूत्र सही है? प्रारंभिक रहतिया प्लस क्रय प्लस प्रत्यक्ष व्यय प्लस अंतिम रहतिया। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए सभी बच्चे। देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था, आयकर अधिनियम 1961 की धारा 28 से 44 डी जिससे संबंधित है वह है, तो ये संबंधित है ग्रह संपत्ति से आय। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, परिसंपत्तियां पर ह्रास परिकल्पित की जाती हैं उनके पुस्तकीय मूल्य अथवा बाजार मूल्य पर जो भी कम हो, तो तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, विनिमय पत्र में कितने पक्ष होते हैं? देखिए विनिमय पत्र में कुल दो पक्ष होते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है? देखिए आय कर जो है ना यह प्रत्यक्ष कर है। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, 2022-23 के दौरान स्टेशनरी हेतु अस्सी हजार रुपये, तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब हो जाएगा 31 मार्च 2023 को समाप्त हुए आय व्यय खाते में स्टेशनरी की कितनी धनराशि दर्शाई गई है? छिहत्तर हजार आठ सौ रुपये।
प्रारंभिक रहती है इतना इतना, अंतिम रहती है इतना। वर्ष के दौरान लागत पर 30% लाभ की दर से माल बेचा जाता है, परिचालन से आगम परिकल्पित कीजिए। तो दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से किस खाते का जमा शेष होता है? देखिए खाते का वापसी आवक का जो है ना जमा शेष रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम यह कब लागू हुआ? तो वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। सक्षम अधिकारी द्वारा एक प्रमाण पत्र अभिलेखित करने के आधार पर निविदा आमंत्रित किए बिना ही जैम के माध्यम से जिस राशि तक का माल क्रय किया जा सकता है वह है पच्चीस हजार रुपए। चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकल स्वामी का दायित्व होता है। देखिए एकल स्वामी का दायित्व जो है ना असीमित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन है वार्षिक वित्तीय विवरण एवं अनुदानों की मांग के प्रपत्र को संसद में कौन प्रस्तुत करता है? मुख्य लेखा नियंत्रक। चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, लाभ की आशा न करके सभी संभावित हानियों हेतु प्रावधान किया जाए, यह जिस परिपाटी पर आधारित है वह है, यह है पूर्ण प्रकटीकरण। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 116 क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा दूसरा वाला ऑप्शन। इसमें क्या बोला है कि बेचे गए माल की लागत परिकल्पित कीजिए। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, यदि किसी ज्ञात दायित्व की राशि सटीकता से निर्धारित नहीं की जा सकती है तो यह है प्रावधान रचित करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, विक्रय पर लाभ 50% तो लागत पर इसका प्रतिशत कितना होगा? 25% होगा, ठीक है। सीमा जिसे डूबते ऋण के रूप में पहले ही अभिलेखित किया जा चुका है से एक धनराशि प्राप्त होने पर उसे जिस खाते में नामित किया जाना चाहिए तो ये नामित किया जाना डूबत ऋण बरामद खाता। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसका आरोपण केवल राज्य सरकार द्वारा किया जाता है? मनोरंजन कर। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक एकल व्यवसायी ने अपने निजी उपयोग हेतु अपने व्यवसाय से 31 जनवरी 2023 को 1 लाख रुपए निकाले। वर्ष 2022-23 हेतु 12% प्रव की दर से आहरण पर ब्याज परिकल्पित कीजिए चार हजार रुपये। चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। लेख परीक्षा के मुख्य प्रकार हैं पहला, दूसरा और तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किसे चालू दायित्व नहीं माना जाता है? तो ऋण पत्रों पर अदत्त ब्याज। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, एक फर्म का प्रबंधक कमीशन से पूर्व शुद्ध लाभ का पाँच प्रतिशत कमीशन प्राप्त करने का अधिकारी है। कमीशन से पूर्व शुद्ध लाभ से बयालीस हजार रुपये है। प्रबंधक की कमीशन परिकल्पित कीजिए। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ढाई हजार रुपये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, सामान्य वित्तीय नियमावली 2017 के अनुसार जो वस्तुएं व सेवाएं government e market place GEM पर उपलब्ध नहीं है उन्हें अपनी व्यवस्था से प्रापण का पूर्ण अधिकार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है वाणिज्य मंत्रालय। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, यदि कोई लेखांकन सूचना त्रुटि मुक्त है तो कौन सी गुणात्मक विशेषता प्रतिबिंबित होती है? विश्वसनीयता। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 146 के अनुसार एक अंकेक्षक को यह अधिकार है कि वह सामान्य सभा में उपस्थित हो सके, स्वयं अथवा अपने प्राधिकृत प्रतिनिधि जो अंकेक्षक की योग्यता रखता हो के माध्यम से। तो चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अजय ने विनय पर साठ हजार रुपए का एक बिल लिखा, विनय ने इसे स्वीकार कर लिया। दो प्रतिशत दो प्रतिशत बट्टे पर सत्तर हजार रुपए के निपटान तो अजय ने इस बिल को चिंटू को बेचान कर दिया था, शेष राशि को रोकड़ के रूप में भुगतान किया। देय तिथि पर बिल अनादृत हो गया। चिंटू की पुस्तकों में अजय को नामित की जाने वाली राशि परिकल्पित कीजिए, इकसठ हजार चार सौ रुपये। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फर्म के तलपट में ह्रास विद्यमान है, वार्षिक खाते बनाते समय इसे दर्शाया जाना चाहिए लाभ हानि खाते तथा तुलन पत्र से। चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से कौन सा लेन देन चालू अनुपात को प्रभावित करता है? मशीनरी क्रय करने के प्रतिफल में ऋण पत्रों का निर्गमन। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है।